हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं Dr.Neetu Singh, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। आप सबको मेरा हेलो, हाय, नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल, ओम साई राम, जय माता दी, हर हर महादेव। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सभी कुशल मंगल हैं, स्वस्थ हैं और बहुत ही खुशहाल से अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं और करना भी चाहिए। गर्मी बहुत ही ज़्यादा हो रही है, गर्मी अपने चरम सीमा पे है, बेशुमार गर्मी है। जो जून जुलाई की गर्मी होती है, मई जून जुलाई की जो गर्मी होती है, बहुत ही ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो जाती है और इस टाइम में ऑक्सीजन की भी कमी हो जाती है। तो इस गर्मी में जितना ज़्यादा हो सके हद अधिक से अधिक आप पानी पिए और जितना ज़्यादा हो सकता है नारियल पानी पिए, ग्लूकोन डी पिए और मतलब लिक्विड आप ज़्यादा लो। आप काम पे निकलते हो, अगर जाते हो तो एक बॉटल कैरी करो और उसमें आप जो ग्लूकोन डी होता है आप वो ज़रूर अपने पास में रखो और जितना ज़्यादा हो सकता है उतना ज़्यादा आप पानी पियो, क्योंकि ये गर्मी बहुत ही ज़्यादा हो रही है और इस वक्त किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है, पानी पीने की ज़रूरत होती है। तो फिर से वही कहूँगी कि पानी भी खुद भी बहुत पियो और औरों को भी पिलाओ। अगर आपके दरवाजे पे कोई भी आता है, अगर आप किसी से खाना मंगवाते हो, होटल से अगर खाना बना मंगवाते हो, रेस्टोरेंट से अगर आप खाना मंगाते हो, अगर आप डोमिनोज से पिज़्ज़ा मंगाते हो, स्विगी से अगर आप कुछ मंगाते हो, अगर आपके दरवाजे पे कोई कोरियर वाला या एनीथिंग, कोई भी एनीबडी कोई भी आता है तो आप उसको ए, पानी ज़रूर पिलाओ, पानी ऑफ़र ज़रूर करो और हो सके तो एक पानी की बॉटल आप ज़रूर दो इस वक्त। और ये काम अगर आप करते हो तो ये बहुत ही पुण्य का काम है। तो पानी पियो भी और पिलाओ भी। दूसरी बात कि आप जो मैं हमेशा से कहती आई हूँ कि पक्षियों को पानी दो। जो हमारे गली मोहल्ले में, सोसाइटी में जो डॉगी होते हैं, उन सबों को भी आप पानी ज़रूर दिया करो, क्योंकि ये सब बहुत ही ज़्यादा पुण्य का काम होता है। तो ऐसे छोटे-छोटे कर्माज अपनी लाइफ में ज़रूर इकट्ठा करिए, अपने लिए ही और अपने कर्म के लिए ही बहुत अच्छा होता है। गर्मी बहुत ज़्यादा है और वीडियो के लिए मुझे फ़ैन और एसी बंद करना <laughs> होता है, तो मैं बहुत पसीने पसीने हो जाती हूँ, तो मैं माफ़ी चाहूँगी अभी।
चलिए बात करते हैं आज overthinking की। overthinking बहुत ही ज़्यादा सोचना और अत्यधिक सोचना। सोचना बहुत गलत नहीं होता है। अगर आप किसी बात को अगर सही दिशा में सोच रहे हो, सही कार्य के लिए सोच रहे हो तो और वो कार्य आप कर जाते हो और बहुत ज़्यादा आप उसके बारे में थिंकिंग नहीं करते हो तो वो overthinking नहीं होता है। overthinking वो होता है कि आपके साथ अगर मान लो कोई घटना घटती है और अगर आप किसी आपका कोई इंसल्ट कर दिया या आपके बारे में कुछ गलत बातें सुनने में आ गया तो आप उस बात को लेके बैठ जाते हो। ये छोटी-छोटी सी बात है कि कुछ ऐसा-ऐसा हो जाता है आपकी लाइफ में। अदरवाइज़ वैसे भी आप किसी भी बात को लेके अगर बहुत लॉन्ग टाइम तक बैठे रह जाते हो और बहुत ज़्यादा सोचते हो तो ये overthinking है। और overthinking हमेशा देखा गया है कि डिप्रेशन के साइड में ले जाता है। अगर आप किसी भी बात को बहुत ज़्यादा सोचते हो, बहुत ज़्यादा आप उस पर गहन करते हो, बहुत ज़्यादा गहन मंथन करते हो, फिर मैं बोलूँगी मंथन करना मतलब बातों को अपने अंदर समझना और उस चीज़ का एक सॉल्यूशन निकालना और बातों को जानना कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन अगर आप उसी में डूब जाते हो, उससे बाहर नहीं निकल पाते हो, तो ये बुरी बात है और ये overthinking हो जाती है और ये overthinking आपको डिप्रेशन के साइड में ले जाती है। क्योंकि overthinking एक साइड है आपको डिप्रेशन के इधर ले जाने का। कई बार देखा गया है, कई बार ऐसे पेशेंट आते हैं मेरे पास में, मैंने देखा है कि वो अगर मान लो कुछ भी ऐसी बातें हुई जो उसके अनुकूल नहीं है, उसके विपरीत बातें हुई है, तो उस चीज़ को वो इतना ज़्यादा सोचते हैं, इतना ज़्यादा वो उस पे आ, मतलब विचार करते हैं, इतनी गहराइयों तक जाते हैं, ये हुआ तो क्यों हुआ, किस लिए हुआ, क्यों बोला, नहीं बोलना चाहिए था, नहीं कहना चाहिए था, मतलब बहुत सोचते हैं, बहुत ज़्यादा ही। और वो कुछ क्षण के लिए नहीं होता, वो बहुत टाइम के लिए होता है और वो उनके मन से निकल नहीं पाता है। तो कई बार ऐसे पेशेंट मेरे पास में ऐसी बात को लेकर आए कि अगर कुछ हो जाता है तो उस बात को मैं अपने मन से नहीं निकाल पाता हूँ। तो ये बहुत ही ज़रूरी है कि अगर आपके साथ में आपको लगता है कि कोई बात हो गई है और आप उसको अपने दिमाग से नहीं निकाल पा रहे हो, आप बार-बार आपके दिमाग में वही बातें घूम रही है और नहीं निकल पा रही है, तो इस टाइम आपको ज़रूरी है कि आप अपने माइंड को कंट्रोल करो और आप ये सोचो कि आप overthinking के साइड में जा रहे हो और अगर आप overthinking के साइड में जा रहे हो तो आपका एक बात मतलब एक साइड आ जाता है कि आप डिप्रेशन के इधर में चले जाओगे। तो ये आपको समझना है कि अगर कोई बात हो जाती है, कोई घटना ही हो जाती है या आपको लगता है कि आपसे कोई बातें कर रहा है या कर रही है तो वो आपके विपरीत है, आपके अनुकूल नहीं है, तो उसको आपको समझना है। इस वक्त आपको अपने माइंड पे काबू पाना है और अपने आप को सोचना है कि अगर कोई बात हुई है तो उस बात को हमें छोटा बनाना है, उस बात को बहुत ज़्यादा हमें नहीं सोचना है, उस बात पे हमें बहुत गहन मंथन नहीं करना है। तो अगर आप अपने माइंड पे कंट्रोल पालोगे कि कई बात मैंने बताया है कि माइंड पे कंट्रोल करने के लिए ज़रूरी है कि आप मेडिटेशन करो, ज़रूरी है कि आप ध्यान में बैठो। ध्यान में बैठने का भी मैंने कई चीज़ बताई है, कई वीडियोस मेरे आए हैं कि ज़रूरी नहीं होता है कि ध्यान में बैठने का मतलब कि हम अचानक से ध्यान की यात्रा हम शुरू करते हैं और एक बात आती है कि बस हम अनहद नाद तक ही हमें पहुंचना है। तो अनहद नाद तक पहुंचना है, मगर ध्यान की कई प्रक्रिया है, बहुत सारे बातों के लिए हमें ध्यान करना चाहिए। तो ध्यान में अगर आप आपको लगता है कि आप overthinking के साइड में जा रहे हो तो आपको अपने माइंड को कंट्रोल करना है, अपने माइंड को शांत करना है। इसके लिए आपको क्या करना होगा? इसके लिए आपको करना होगा कि आप थोड़ी देर के लिए, बहुत लॉन्ग टाइम आप मत लो, क्योंकि हमेशा ध्यान के लिए ज़रूरी नहीं होता है कि हर कोई ध्यान में चले जाते हैं और बहुत लंबे टाइम तक बैठते हैं, तो ऐसा नहीं हो पाता है। पाँच मिनट, सात मिनट, आठ, दस, ऐसे इतने देर भी अगर आप बैठ जाते हो तो बहुत होता है। तो सॉरी, बहुत पसीने आ रहे हैं और ये पूछना भी ज़रूरी है। तो अगर आप ध्यान में बैठते हो तो आपको ये सोच के बैठना है कि मन को और अपने दिमाग को शांत करना है, मन को कंट्रोल में करना है और दिमाग को सही दिशा दिखाना है। तो ये सोच के आपको ध्यान में बैठना है। और ध्यान में बैठने के लिए आप किसी चीज़ की आप जद्दोजहद मत करो कि आप किस अनहद नाद को सुनने के लिए बैठे हो। आप ये सोच के बैठो कि अभी मुझे और जो मेरे अंदर जो कोलाहल मच रही है या मेरे अंदर जो एक मंथन चल रहा है, वो विचार जो मैं अपने मन से नहीं निकाल पा रहा हूँ या पा रही हूँ, तो उसको मुझे निकालना है। तो उसके लिए मैं ध्यान करने जा रहा हूँ या जा रही हूँ। तो अगर आप ध्यान करते हो, बिल्कुल शांत होके बैठ जाओ आ, किसी किसी शांत वाले जगह पे, किसी पीसफुल वाले जगह पे जहाँ पे आपको कोई रोके टोके ना, और आप उस बात को लेके तब गहन मंथन करो कि जो बात आपके दिमाग में चल रही है क्या वो इतना इम्पोर्टेंट रखता है जिसको आप इतना ज़्यादा कुरेदो और जो आपके दिमाग को परेशान कर रहा है, जो आपके दिमाग को कुरेद रहा है, तो क्या वो बात इतना इम्पोर्टेंट रखता है जो आप उसको सोचते जा रहे हो, सोचते जा रहे हो, सोचते जा रहे हो। तो आप अपने आप से वो प्रश्न, अपने आप से वो उत्तर लो। ज़रूरी है कि ध्यान करना, क्योंकि ध्यान से एकाग्रचित होते हैं, मन आपको सही दिशा दिखाता है और दिमाग कंट्रोल रहता है। तो जब दिमाग कंट्रोल में रहेगा, मन सही दिशा दिखाए दिखाएगा, तो कोई भी बात इतना ज़्यादा आपको विचलित नहीं करेगा। फिर आप सही दिशा में और सही सोच को अपने दिमाग में ला सकते हो। सोचना, फिर कहूँगी कि सोचना गलत बात नहीं है, क्योंकि आप नहीं सोचोगे तो कौन सोचेगा। चीज़ें अब पशु पक्षी जानवर तो नहीं सोचने के लिए जाएंगे, क्योंकि आपको कोई भी कार्य सोच कर ही करना है, समझ कर ही करना है। तो सोचना कोई गलत बात नहीं है, आपको गलत सोच नहीं सोचना है, रॉन्ग थिंकिंग नहीं करनी है आपको। आपको क्या करना है, आपको राइट थिंकिंग करनी है, आपको सही अ, सोच को सोचना है, ना कि आपको गलत अ, सोच को अपने दिमाग के अंदर हावी होने देना है। क्योंकि निगेटिव थॉट्स आना मतलब कि आपका अ, अ, जो दिमाग का जो दिमागी संतुलन है उसका डिसबैलेंस हो जाना होता है। तो आपको पॉजिटिव थिंक लानी है अपने अंदर में, क्योंकि मान लो चीज़ें होती है कि आप अगर कोई काम करने जा रहे हो, अगर आप कहीं नई नई जॉब में जा रहे हो, तो आप कहीं छानबीन करोगे, आप सोचोगे उसके बारे में, क्या मेरे लिए ये सही है या क्या मेरे लिए ये गलत है, क्या मुझे करना चाहिए या क्या मुझे नहीं करना चाहिए। कई ऐसी बातें आती है, कई ऐसे तर्क आते हैं बहुत सारी बातों में जो आपको सोचना पड़ता है और आपको सोचना भी चाहिए। तो ये हुई आपकी एक राइट थिंकिंग हुई कि आप किसी अच्छे कार्य के लिए या अपने अच्छे अच्छी बातों के लिए आप उस पर सोच रहे हो, गहन मंथन कर रहे हो या विचार कर रहे हो और लोगों से विचार विमर्श ले रहे हो आप, तो ये सही बात हुई। अगर आप किसी रॉन्ग थिंकिंग के लिए, किसी आप गलत बात के लिए अगर आप उसको सोच रहे हो, क्योंकि मान लो चीज़ें होती है कि आप अगर जो कई बार को क्या होता है कि आप कुछ न्यूज़ देखते हो, टीवी पे कुछ न्यूज़ चल रहा होता है और बहुत ज़्यादा तो मैं वैसे भी कहती हूँ बहुत ज़्यादा न्यूज़ नहीं देखनी चाहिए, आप उतना ही देखो जितना कि आपको ज़रूरत है, क्योंकि कई बार हमें ये न्यूज़, ये मीडिया बहुत ज़्यादा ही सचमुच में डिस्टर्ब करती है और परेशान करती है, ये फैक्ट है। तो अगर आप देखते हो और वहाँ पे आप देखते हो कि बहुत सारी ऐसी बातें, बहुत सारी ऐसी ये हमारे देश में बहुत सारी घटनाएँ या देश में विदेश में कहीं भी ऐसी घटनाएँ घटती हैं जो आपके मन को परेशान कर रही होती है, आपको लगता है कि मुझे ये चीज़ें नहीं देखना चाहिए, फिर भी आप देखते हो और देख के आप उस पर गहन मंथन करते हो, सोचते रहते हो और सोच के आप उसको आ, आ, एक समाधान नहीं निकाल के, एक पॉजिटिव बातें नहीं निकाल के आप अगर निगेटिव साइड में जा रहे हो तो वहीं स्टॉप कर दो आप। आपको पता है कि अब आप परेशान हो रहे हो उस चीज़ से, तो जो चीज़ से आपको पता चल रहा है कि आपके दिमाग में वो बातें घूम रही है, परेशान कर रही है, तो आप अपने आप को रोक सकते हो वहाँ पे, अपने दिमाग को स्टॉप करवा सकते हो वहाँ पे ये कह के कि ये बातें या ये चीज़ें मुझे नहीं देखनी चाहिए क्योंकि ये चीज़ें मुझे परेशान करती है। तो आप सोचो, सोचना सोचना हमारा आपका काम है, क्योंकि हम नहीं सोचेंगे, बिना सोचे तो कोई कार्य होना ही नहीं है। अ, सोचेंगे हम सही दिशा में, क्योंकि कुछ भी ऐसी हमारी ज़िंदगी में बातें होती है तो हम बिना सोचे समझे तो अ, नहीं कर सकते हैं कि अरे अ, कुछ अभी काम होने वाला है, चलो चलो हम निकल पड़ते हैं, तो ऐसा तो नहीं होता है। हम सोचते हैं उसके बारे में, तो हमें सोचना भी चाहिए, लेकिन आप सोचिए अगेन कि अच्छी बातों के लिए, राइट थिंग के लिए। आप किसी निगेटिव थिंक को या निगेटिव थॉट्स को अपने ऊपर हावी मत होने दो और overthinking इतना ज़्यादा मत करो। overthinking क्या हो जाता है कि आप मान लो किसी अगर गलत विचार को अपने मन में लाते हो, सोचते हो अगर उस चीज़ को, तो क्या होता है कि आपके नींद खराब हो जाती है, आपको नींद नहीं आती है, आप उस बात में इतना ज़्यादा मतलब इन्वॉल्व हो जाते हो कि आप खुश नहीं रह पाते, आप किसी से अच्छी तरीके से पेश नहीं आ, आते हो और किसी से बातचीत नहीं कर पाते हो, बस आप उस गहन मंथन में ही आप रहते हो। तो ये चीज़ के लिए हमें ज़रूरी है कि हम अपने आप पे काबू करें, अपने दिमाग पे काबू करें, ध्यान करें, एक्सरसाइज करें, वॉक करें, लोगों से बात करें और अपने दिमाग को, अपने दिमाग के अंदर से उन नेगेटिव थॉट्स को निकाल के बाहर करें और पॉजिटिव थॉट्स को हम लेकर आए। कई स्टूडेंट भी आते हैं हमारे पास जो एग्ज़ाम को लेकर मतलब इतना ज़्यादा थिंकिंग करते हैं।
बहुत ज़्यादा होता है कि आ, मैं तो ये आ, सोच रखा हूँ कि मेरे को 99 परसेंट या 100 परसेंट आने ही हैं। अब आने ही हैं, आप उस चीज़ को आप सोचे जा रहे हो, आपने पेपर दिया नहीं और अब आप पहले ही overthinking किए जा रहे हो, सोचे जा रहे हो उस बात पे, तो ये अच्छी बात नहीं है। आपने तो कुछ अभी आप ना आपने पेपर दिया है, ना आपके सामने अभी आप क्वेश्चन पेपर आए हैं, आपको पता नहीं है कि आपको कैसे प्रश्न के उत्तर देने हैं, तो आप कैसे overthinking कर सकते हो, कैसे इस पे विचार कर सकते हो बार बार कि आ, मेरे इतने परसेंट आएंगे ही। अच्छी बात है, आपको कॉन्फिडेंट है, आपको ये पता है कि मैं पढ़ने में अच्छा हूँ या अच्छी हूँ और मैं इतने मार्क्स में ला सकता हूँ या ला सकती हूँ, तो आप इस अगर दिशा में आप सोच रहे हो तो ये अच्छी बात है, क्योंकि आप सोचो, आप सोचो इस बारे में कि जो क्वेश्चन अगर मेरे पास में आएंगे, जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो कैसे हैं और उसकी मुझे तैयारी कैसे करनी है। अगर आप इस दिशा में सोच रहे हो तो ये अच्छी सोच के लिए है, क्योंकि आप ये सोच रहे हो कि मुझे किस तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए, किस तरीके से पढ़ के मुझे, अगर मैं जो एक्सपेक्ट करता हूँ कि जो मुझे इतने नंबर लाने हैं, जो मेरी एक्सपेक्टेशन है इतने नंबर की अपने आप से, तो वो मैं ला सकता हूँ, तो उसके लिए क्या तैयारी करनी पड़ेगी मेरे को। तो अगर आपकी सोच ऐसे दिशा में है, ऐसे कार्य में है, तो ये अच्छी सोच है। अगर आप इसी को सोच के कि पेपर आएगा, कैसा आएगा, क्या करेंगे, क्या मैं कर पाऊँगा या कर पाऊँगी, पता नहीं, शायद मैं तो नहीं कर पाऊँगी, मैं तो नहीं कर पाऊँगा, तो आपने पहले ही क्या कर लिया, अपने अंदर एक निगेटिव थॉट्स क्रिएट कर लिया। अब आप उसको सोचे जा रहे हो, अब आप उसको अपने अंदर, अपने दिमाग के अंदर आप ये ले आए कि आप वो काम जो आ, कर मत जो आपके पेपर आने वाले हैं उसका आप उसको आप सॉल्व ही नहीं कर सकते हो। तो ये तो आपने निगेटिव थॉट्स तो आप ले आए ना, तो आप अब उसको सोच रहे हो, तो ये गलत, बहुत ही गलत है ये। तो इसको नहीं लाना है। इसी तरीके से कई सारे काम में ये बातें आ जाती है कि अगर आप कोई काम करने जाते हो, कोई जॉब करने जाते हो, तो पहले जाओ आप, पहले देखो कि क्या है, कैसा है। अगर आपको लगता है अच्छा है तो आप करो, नहीं है तो आप मत करो। तो बहुत सारी चीज़ें तो हमारे ऊपर में डिपेंड करती है कि हमें क्या करना चाहिए, हमें क्या नहीं करना चाहिए। overthinking को आप अपने दिमाग से निकाल दो। रात को भी अगर सोचते हो, सोते हो तो कई लोग ऐसे होते हैं कि जो सोचते रहते हैं बहुत सारी ऐसी पुरानी बातें, बहुत पुरानी पुरानी बातें उनके दिमाग में आती है। मैं इसलिए कह रही हूँ कि ये पेशेंट हमारे पास में ऐसी बातें लेकर आते हैं कि बहुत पुरानी बातें अचानक से उनके दिमाग में क्लिक होती है और फिर उस पर वो सोचते रह जाते हैं कि आ, उस वक्त ऐसा मेरे साथ में क्यों हुआ था, और वो अभी की ज़िंदगी को उससे रिलेट करते हैं और कहते हैं वो वक्त उस टाइम में जो हुआ था, अच्छा सेम टू सेम मेरे साथ में यही और उसी वक्त में मेरे साथ ऐसा हो रहा है, ये वक्त मेरे लिए हमेशा ख़राब होता है या ये महीना मेरे लिए हमेशा ख़राब होता है। तो ये ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ये आपके अपने दिमाग की बातें होती है या आपकी सोच की बात होती है या आपके overthinking की बातें होती है। जो हो गई वो हो गई, उस बात को हमें क्यों कुरेदना है, क्यों अपने दिमाग में लाना है। निगेटिव बातों को अपने आप से जितना ज़्यादा आप दूर रखोगे उतना ज़्यादा आपका दिमाग शांत और संतुलित रहेगा, क्योंकि आप पॉजिटिव बात को जितना ज़्यादा ग्रहण करते हो, जितना ज़्यादा अब्जॉर्ब करते हो, जितना ज़्यादा अपने अंदर लाते हो, उतना ज़्यादा आपका माइंड शांत रहता है। और किसी भी कठिन कार्य को और कोई भी ऐसी समस्याएँ आती है तो उसका सलूशन निकालने के लिए आपका दिमाग बिल्कुल संतुलित रहता है और वो सलूशन निकलता है। तो overthinking आप आ, मैं कहना चाहूँगी कि थिंकिंग करो, सोचना हमारा काम है, सोचे बगैर कोई काम नहीं हो सकता है। तो सोचो सही दिशा में, ऐसा नहीं कि आपकी सोच गलत दिशा में हो, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। आप किसी बात को बहुत ज़्यादा मत सोचिए, सोचिए उस बात को जो आपको फ़ायदा दिलाता है, जो आपके ज़िंदगी के लिए, जो आपकी लाइफ के लिए अच्छा है और जो आपको सही मार्ग और सही रास्ता दिखाता है, उसके लिए सोचिए। ज़्यादा overthinking आपको डिप्रेशन के साइड में ले जाती है। तो overthinking, रॉन्ग साइड का overthinking, निगेटिव थॉट्स के overthinking बंद करिए और पॉजिटिविटी, सकारात्मक सोच और सकारात्मक ऊर्जा अपने अंदर भरिए। और सकारात्मक सोच के साथ अगर आप चलते हैं, सकारात्मक सोच अगर आप रखते हैं, कई बार आप देखो किसी भी प्रॉब्लम में एक तकिया कलाम है ना, जो होता है वो अच्छे के लिए होता है। तो ये बहुत जगह ये फंडा फिट बैठता है और बहुत जगह नहीं भी बैठता है। लेकिन आप देखोगे कि कई बहुत बड़ी घटना जो हमें लगता है कि हमारे लिए ये नहीं होना चाहिए, बट उन सब में भी कोई ना कोई बात छिपी होती है, कुछ ना कुछ बात होती है। और अगर आप ये सोच के कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, अगर करके आप उस घटना को या उस प्रॉब्लम या मुसीबत को हटाते हो अपनी ज़िंदगी से, तो आप जिस जिसने अगर इस बातों को या इस फिलोसफी को अपनाया होगा तो उसको पता होगा कि वाकई बहुत आसान हो जाता है फिर। फिर वो मुसीबत बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं लगती है। लेकिन अगर आप उस मुसीबत को, छोटी सी मुसीबत अगर आई है और उसको अगर आप लेके बैठ गए हो, अगर आप उसको सोच रहे हो क्यों हुआ, किस लिए हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था, अरे मेरी ही लाइफ में ऐसी बातें क्यों आई है, नहीं आनी चाहिए, पता नहीं भगवान भी क्या करते हैं। तो यहाँ क्या है कि क्यों, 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 यहाँ ये नहीं है कि हो जाएगा, अगर कुछ हुआ है तो उसका सलूशन भी हो जाएगा, उसका समाधान भी हो जाएगा। जैसे ही हम इस दिशा में सोचते हैं तो वो मुसीबत, वो प्रॉब्लम बहुत इजी हो जाती है, बहुत सरल हो जाती है। अपने तजुर्बे से कहती हूँ, जो भी बात कहती हूँ मैं आप सबको वो बिल्कुल अपने तजुर्बे से कहती हूँ और जो अनुभव कर चुकी होती हूँ मैं उसी से कहती हूँ। फिर से कि बहुत बड़े शब्द का प्रयोग नहीं करती मैं, मैं वही बताती हूँ जो घटनाएँ घटती है लाइफ में और जिस तरीके से मैं मुसीबत से बाहर निकलती हूँ, जिस तरीके से अपने आप को चिल आउट करके रखती हूँ। मुझे मुसीबतों में रहना अच्छा नहीं लगता, मुझे छोटी-छोटी सी बातों में, छोटे-छोटे से खुशियों में जीना अच्छा लगता है। ज़िंदगी अगर आपको अभी मिली है, इस पल को आप जियो, इस क्षण को जियो, अगला क्षण पता नहीं क्या होगा और कैसा होगा, किस तरीके की बातें होगी। पसीने, गर्मी बहुत ही ज़्यादा है। तो जो पल है, ज़िंदगी को जीना सीखिए। ज़िंदगी इतनी खूबसूरत है और इतनी बेहतरीन है, अगर आप छोटी सी बातों को अगर आप बेहतर और बेहतरीन बना दो, वो देखो कैसे मेमोरेबल हो जाता है। वो मेमोरी में फिट कहते हैं ना, हमेशा वो एक फिट हो जाता है और कभी भी आपको याद आके आपको गुदगुदाता है, आपको हील करता है, आपको हैप्पीनेस देता है। जैसे कि मैं अभी बस मैं अपने बहुत ही लंबे वाले छुट्टियों से अभी होके दिल्ली आई हूँ और गाँव की ज़िंदगी को मैंने इतने अच्छे से जिया है, उन छोटे-छोटे से खुशियों को जो हम बचपन में करते थे, उन सबको मैंने रिपीट किया है। और मैं वैसे भी मैं हर एक मोमेंट को, सबको पता है कि मैं हर एक मोमेंट को जीती हूँ और बहुत ही खुश होके जीती हूँ। कई मैं बोल रही हूँ ना, कोई भी मेरे ऐसे मेमोरी में कोई ऐसा पल नहीं होता होगा जो मेरे फ़ोन में कैप्चर नहीं होता होगा। हर एक पल, हर एक क्षण मेरे फ़ोन में है ही। बट जो पल, जो क्षण या जो बातें मुझे दुखी करती है, उसे मैं डिलीट कर देती हूँ, उसे नहीं रखती, उसे हमेशा के लिए, हमेशा के लिए डिलीट कर देती हूँ। वो नहीं दिखता मेरे फ़ोन में, ना कभी दिखेगा। तो जैसे कि मैं बता रही थी कि मैं गांव गई और गांव में मैंने हर एक पल को जिया। मतलब वो रास्ते चलते हुए जो मुझे कुछ अलग सा दिखता था वो मैं फ़ोन में कैप्चर करती थी। मैं मुझे लगता था कि ये कुछ अलग सा है, मुझे बात करना चाहिए, तो मैं बात करती थी, मैं उसको एंजॉय करती थी, मैं वहाँ बैठती थी। अ, कहते हैं ना कि उस पल को जीती थी, तो वो सब कुछ किया। अल्हड़ता, अल्हड़पन दिखाना, बचपना दिखाना या ज़िंदगी जीना, तो इस तरीके की ज़िंदगी मैं जीती हूँ। और मैं आप सबको भी मैं कहती हूँ कि काम है, ज़िंदगी है, हम जैसे जैसे बड़े होते हैं उस उस तरीके से हमारे लिए बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, कई सारी ऐसी घटनाएँ होती हैं हमारी, कई सारे ऐसे मुसीबत आते हैं, लेकिन इन सबसे दूर होके हमें ज़िंदगी जीना चाहिए। इसी का नाम ज़िंदगी है। तो overthinking ना करें, पॉजिटिव साइड में रहे, नेगेटिव साइड को हटाइए और खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए और मस्त होके ज़िंदगी जिए। जीना इसी का नाम है। और बचपन को हमेशा, बचपने को हमेशा अपने अंदर ज़िंदा रखो, तो देखो जीवन और ज़िंदगी कितना आसान हो जाता है। तो इसी के साथ मैं वीडियो ख़त्म करूँगी। बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है। फिर से मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और बातों के साथ में। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। मिलते हैं फिर से अगली वीडियो में, मुस्कुराते हुए, हंसते हुए, खिलखिलाते हुए और मस्त ज़िंदगी को जीते हुए। मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। राम राम, ओम साई राम, जय माता दी, हर हर महादेव। तब तक अपने माँ बाप का सेवा करिए, अपने माँ बाप का कहा मानिए और हर किसी को इस गर्मी में पानी पिलाइए। यही मेरा रिक्वेस्ट है। नमस्कार। अरे हाँ, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो ज़रूर करिए और बताइए तो सही कि मेरे वीडियोस आप लोगों को कैसे लगते हैं, पसंद आते हैं या नहीं आते हैं, ज़रूर बताइए मुझे। और सब्सक्राइब ज़रूर करिए, लाइक ज़रूर करिए, शेयर ज़रूर करिए।